हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम क्रिएट करेंगे login form in ASP.NET using SQL Server। तो ASP.NET के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा कि ये सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, जैसे आपकी PHP है। दूसरी होती है क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज, जैसे जावास्क्रिप्ट है। तो ये ASP.NET जो है सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज, ये आपके सर्वर पे चलती है। वो रेंडर करता है आपका HTML code to the user, to his web browser. So इसमें आज हम देखेंगे कि हम किस किस तरह से एक लॉगिन फॉर्म क्रिएट करेंगे और किस तरह से हम लॉगिन करेंगे किसी भी वेबसाइट में। तो सबसे पहले हम एक वेबसाइट क्रिएट करेंगे। ये मैंने एक्चुअली जो मेरा Visual Studio ओपन है, तो फाइल पे न्यू प्रोजेक्ट, यहाँ पे क्योंकि हम ये सी शार्प यूज़ करेंगे इस वाले ट्यूटोरियल में, तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं ASP.NET web application, इस पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे जाइए, यहाँ पे कोई भी नाम देंगे, मैं लॉगिन दूंगा। यहाँ पे अगर आप चाहें तो डॉट नेट फ्रेमवर्क जो आपका ये है ये आप चेंज कर सकते हो, मैं ऐसे ही रहने देता हूँ। नेक्स्ट क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर पे हम या तो एम्प्टी यूज़ कर सकते हैं या ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं वेब फॉर्म। इसमें कुछ फॉर्म्स मैंने बनाए आपको मिल जाती है, लेकिन मैं एम्प्टी वेबसाइट जो है एम्प्टी प्रोजेक्ट इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे वेब फॉर्म्स चेक करूँगा और क्रिएट बटन पे क्लिक करूँगा। तो थोड़ा सा वेट करने के बाद हमारा जो ये प्रोजेक्ट होगा ये क्रिएट हो जाएगा। लॉगिन पे राइट क्लिक करेंगे, ऐड न्यू आइटम, और यहाँ पे हम एक वेब फॉर्म ऐड करेंगे। तो इसमें इसका मैं नाम चेंज करूँगा login dot A S P X, add पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा एक है वो ऐड हो गया। अब इसमें मैं एक बेसिकली यहाँ पे अगर आप एक और चीज़ देखेंगे, ये स्टैंडर्ड कंट्रोल्स है, ये वाले यहाँ पे डेटा कंट्रोल्स, और यहाँ पे जो मैं यूज़ करूँगा वो टेबल यूज़ करूँगा वो HTML controls. यहाँ पे मैं ड्रैग करके यहाँ पे इस पर छोड़ दूंगा इसको। यहाँ पे मुझे चाहिए एक यूज़र नेम और एक पासवर्ड। अब यहाँ पे जो आपके स्टैंडर्ड कंट्रोल्स है, यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स ले लीजिए यूज़र नेम के लिए और एक और टेक्स्ट बॉक्स पासवर्ड के लिए। और यहाँ पे एक बटन भी हमें चाहिए लॉगिन करने के लिए, जिस पे क्लिक करने से हम लॉगिन हो जाए। तो जी इसके मैं थोड़े नाम चेंज करूँगा। यहाँ पे जो ये यूज़र नेम है, सबसे पहले इस टेक्स्ट बॉक्स का मैं txt user name, इसका मैं txt password जो आईडी है इसका, पासवर्ड, और बटन का भी नाम चेंज कर देते हैं बी टी एन लॉगिन। जो ये पासवर्ड है इसका, क्योंकि हमें पासवर्ड कैरेक्टर चाहिए होगा, तो यहाँ पे इसकी एक प्रॉपर्टी है टेक्स्ट मोड, यहाँ पे आप पासवर्ड सिलेक्ट करेंगे। आप अगर देखेंगे कि ये कैसा हमें दिखेगा रन टाइम भी, तो रन पे क्लिक कीजिए। जो आपका डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र होगा ये उसमें शो हो जाएगा। मेरा एज है तो एज में ओपन हो जाएगा। ये login dot A S P X आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये हमारा यूज़र नेम आ गया और इस पर क्लिक करेंगे, फिर हम चेक करेंगे कि हम लॉगिन हुए हैं या नहीं। तो इसको मैं क्लोज़ करूँगा पहले। अब चूंकि हमें ये डेटा कहीं ना कहीं पे पहले सेव करना होगा या जहाँ से हम चेक करेंगे, उसके लिए हम SQL Server database use करेंगे। तो मैं जल्दी से SQL Server management studio open करूँगा। ये है यहाँ पे एक्चुअली सर्वर जो आपका होगा उसमें अलग नाम होगा। ये मेरा इसमें जो सर्वर नेम है, Authentication, मैंने विंडोज़ Authentication यहाँ पे at the time of installation use किए हैं। तो आप या तो यूज़र नेम पासवर्ड वो भी दे सकते हैं या विंडोज़ Authentication पे भी इसको ऐसे रख सकते हैं। कनेक्ट, तो यहाँ पे आपके जितने भी Database हों वो इस Database के अंदर आ जाएंगे। तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो चार Database ऑलरेडी क्रिएट है, तो मैं सी एम एस जो हमारा है इस पर ये एक Database ऑलरेडी क्रिएट हुई है, मैंने क्रिएट। इसके अंदर टेबल्स है, तो टेबल्स में एक्चुअली यूज़र्स है, जो ये वाला यूज़र, इस पर मैं राइट क्लिक करूँगा, डिज़ाइन पे आपको दिखाऊंगा। इसमें मैंने आ, तीन एक्चुअली फील्ड्स लिए हैं। तो यूज़र नेम है, varchar fifty, password, email ID. जो यूज़र नेम है इसको राइट क्लिक से आप यहाँ पे सेट प्राइमरी की, या मैंने एक्चुअली ऑलरेडी है तो इसको आप रिमूव कर सकते हैं, लिख कर ही देता हूँ सेट प्राइमरी की। तो ये आपने फिर आपने जो आपका टेबल है वो सेव करना होगा और मैंने इसका नाम यूज़र्स दिया, तो आप यूज़र्स देखें या कुछ भी इसको दे सकते हैं। इसको क्लोज करेंगे। अच्छा, सबसे पहले मैं यहाँ से इसको एक हम ऐड करेंगे एडमिन, एडमिन वन टू थ्री और ईमेल मैं दूंगा admin at Gmail dot com, enter. तो ये एक रिकॉर्ड हमें इसमें सेव हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसमें अगर आप देखेंगे जो हमारा ये फॉर्म है ये या पेज है, तो इसमें एक्चुअली यहाँ पे देखिए एक सोर्स होता है, एक डिज़ाइन होता है। डिज़ाइन जो आपको रन टाइम पे कैसे दिखेगा, सोर्स पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका एच टी एम एल का जो कोड जैसा है वो दिखेगा। यहाँ पे आ, जो पेज लैंग्वेज हम सी शार्प यूज़ कर, कर रहे हैं, अगर वी बी होगा तो V B obviously V B dot net होगा। तो code behind file, code behind file होती है जहाँ पे आप कोड यूज़ करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे इसका कोड यूज़ करना है, क्लिक करूँगा तो कैसे ये Database के साथ कनेक्ट हो जाएगा या कैसे ये चेक करेगा कि ये यूज़र नेम और पासवर्ड वैलिड है या इनवैलिड। तो इसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है आपकी code behind file login dot A S P X dot C S mean C sharp.
तो ये ओपन करेंगे हम इस बटन पे डबल क्लिक से, ये आपकी कोड बिहाइंड फाइल। तो सबसे पहले क्योंकि हम SQL Server यूज़ करेंगे, वहाँ पे अगर आपने मेरे VB.NET के ट्यूटोरियल्स देखे होंगे तो वहाँ पे हम यूज़ करते थे इंपोर्ट्स। जैसे हमें कोई नेम स्पेस इंपोर्ट करनी होती है, यहाँ पे यूज़ करते हैं using, using system dot data और using system dot data dot SQL client, exactly जैसे हम VB.NET में यूज़ करते थे। यहाँ पे हम SQL connection con equals, इसका एक हमने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे सबसे पहले। SQL connection con is equal new SQL connection, और यहाँ पे अब हम देंगे सबसे पहले सर्वर इक्वल्स जो आपके सर्वर का नाम है, तो यहाँ पे हम चेक कर सकते वो हम कहाँ से ले सकते हैं। यहाँ पे आप फाइल पे कनेक्ट ऑब्जेक्ट इस पे राइट क्लिक करेंगे, क्योंकि सर्वर का नाम है, इसको कॉपी कीजिए और यहाँ पे इसको पेस्ट कर दीजिए। ये मेरा सर्वर आ गया। इसके बाद हमें Database इक्वल्स CMS और यहाँ पे कनेक्शन इक्वल ट्रू लिखना है, is equal true. लेकिन अगर आपका यूज़र नेम और पासवर्ड है तो आपको यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड देना पड़ेगा। अब यहाँ पे हमें एक एरर दिखा रहा है क्योंकि फॉरवर्ड ये सॉरी बैकवर्ड स्लैश है, तो ये यहाँ पे आपको एरर देगा। तो इसको हटाने के लिए यहाँ पे एक और बैकवर्ड स्लैश आप एंटर करेंगे, तो ये आपका कनेक्शन एक बन गया इसके साथ। अच्छा जी, अब हमें क्या सीक्वल कमांड, क्योंकि हमें कमांड यूज़ करनी है, तो SQL command cmd equals new SQL command. अब जो कमांड है वो हमें क्या देनी है, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम जो हमारे टेबल का नाम है users where user name equals. यहाँ पे मैंने आपको पहले भी बोल दिया, और जो VB.NET के ट्यूटोरियल्स हैं उनमें कि पे हम ये नहीं लिख सकते where user name is equal to T X T sorry is equal T X T user name dot text, ऐसे नहीं लिख सकते। क्यों? क्यों? क्योंकि इसमें जो सीक्वल इंजेक्शन अटैक्स के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ऑलवेज यूज़ पैरामीटराइज क्वेरी, तो वही हम यहाँ पे भी यूज़ करेंगे। Where user name equals at user name and password is equal to at password, और आखिर में कनेक्शन जो हमने ऊपर कनेक्शन बनाया है। अच्छा जी, अब C M D dot parameters dot add with value, तो सबसे पहले जो हमने यहाँ पे बनाया सो एट यूज़र नेम, वो at user name comma T X T user name dot text, और एक और है C M D dot parameters dot add with value, और यहाँ पे है एट पासवर्ड, यहाँ पे T X T password dot text. अच्छा जी, ये हो गया। अब सीक्वल डेटा अडाप्टर, जो हमारा data adapter D A equals new SQL data adapter, data adapter, और जो हमारा कमांड है C M C M D, C M एक ही दिए सी एम डी। अब data set D S equals new data set equal new data set. अब क्योंकि डेटा सेट के अंदर डेटा टेबल्स होंगे तो डेटा अडाप्टर डॉट फिल जो डेटा सेट है कामा किस वाले टेबल के साथ हमें इसको सेट करना है, क्योंकि यहाँ पे तो अगर आप देखेंगे बहुत सारे टेबल्स हैं इसके अंदर, यूज़र्स के अंदर, ये ना सॉरी सी एम्स के अंदर बहुत सारे जैसे आर्टिकल्स भी है, यूज़र्स भी है, तो हम यूज़र वाला टेबल इसमें सेट करेंगे तो यूज़र्स यहाँ पे आपने लिखना है। अब हमें कंडीशन चेक करनी है कि अगर कोई रो जिसका यूज़र नेम ये है और पासवर्ड ये है वो चेक करना है, तो वो किस तरह से हम चेक करते हैं, if data set dot tables, जो हमारा टेबल था वो था यूज़र्स, यहाँ पे डॉट रोज डॉट काउंट हम चेक करें इक्वल ज़ीरो, यानी अगर कोई भी नहीं हुआ तो इसमें हमें क्या करना है, रेस्पॉन्स डॉट राइट हमें क्या लिखना है, इनवैलिड यूज़र, तो ये मतलब यूज़र कोई है ही नहीं। एल्स हम यहाँ पे रेस्पॉन्स डॉट रीडायरेक्ट कोई दूसरा पेज जो आप सपोज डैशबोर्ड डॉट एस पी एक्स, तो ये हमारा आ गया। अब हम चेक करेंगे कि ये चलता है कि नहीं, सेव करेंगे, रन करेंगे इसमें, क्योंकि हमने यहाँ पे अगर आप देखें हमने एक लिया है एडमिन एडमिन वन टू थ्री, इसका यूज़र नेम और पासवर्ड चेक करेंगे। सबसे पहले एडमिन वन टू थ्री में दूंगा, यानी जो हमारा पासवर्ड है वो गलत है, एंटर इनवैलिड यूज़र, यानी ये यूज़र इनवैलिड है, ये हमारे Database में नहीं आया। दूसरा है admin admin one two three password check करेंगे, हाँ वन टू थ्री ये होना चाहिए, तो अच्छा यहाँ पे एक एरर देगा हमें, क्योंकि यहाँ पे हमने जो किया है कि dashboard dot A S P X, तो इसका मतलब हमें एक और ऐड करना पड़ेंगे। यहाँ पे जल्दी जल्दी से एक ऐड करेंगे एक और फॉर्म, इसको मैं नाम लिखूँ D A S H B O A R D dot A S P X, और इसमें हम लिखेंगे यहाँ पे सिर्फ वेलकम टू डैशबोर्ड या सी एम एस डैशबोर्ड, ठीक है। तो अब रन करेंगे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, तो अब लॉगिन हमें देना है, तो login admin admin one two three four five, तो invalid user admin admin one two three, enter, welcome dashboard, welcome to C M S dashboard. तो इस तरह से हम चेक करेंगे कि ये जो हमारा लॉगिन सिस्टम है ये कैसे काम करता है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.